नमस्कार दोस्तों, तो बड़े धमाके की तैयारी कर चुका है ये स्टॉक। क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि कर्जा तेरह हजार करोड़ के करीब था 2020 के अंदर, कर्जा कम होके कितना हो गया 122 करोड़। इस साल के अंदर 1905 करोड़ से 122 करोड़ पे पहुंच चुका है। रिजल्ट तो शानदार है ही है, पर सबसे मेन चीज समझने वाली क्या है, ये एक्चुअली में कर्जा जो कम हुआ है स्टॉक के अंदर, वो मेन फैक्टर निकल के आने वाला है। कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, पर रिजल्ट की तरफ चलते हैं सीधा सीधा। सबसे पहले रेवेन्यू की बात कर लेते हैं। पंद्रह सौ उनहत्तर करोड़ का रेवेन्यू आया है। रेवेन्यू ओके है, ठीक ठाक ग्रोथ है। चौदह सौ अट्ठाईस करोड़ पिछले क्वार्टर के अंदर था, तो वहां से आपको करीबन करीबन 140 करोड़ बढ़ते हुए दिख रहा है। और पिछले साल भी के मुकाबले 100 करोड़, चौदह सौ चौसठ करोड़ था, पंद्रह सौ उनहत्तर करोड़ है। अब रेवेन्यू बढ़ा है, साथ ही साथ आपके क्या होने चाहिए, कर, खर्चे भी तो होते हैं। खर्चे कितने आए हैं, करीबन तेरह सौ छियासठ करोड़ के करीब करीब, जो पिछले क्वार्टर में बारह सौ इक्यानवे करोड़ थे और पिछले साल तेरह सौ छियासी, तो पिछले साल के मुकाबले खर्चे कम करे हैं। खर्चे एक्चुअली में स्टॉक ने बचाने शुरू करे हैं। अब बात कर लेते हैं प्रॉफिटेबिलिटी की, एबिटा की बात कर लेते हैं। एबिटा कितना है, 203 करोड़ के करीब आया है एबिटा। और बीटा पिछले क्वार्टर में कितना था, एक सौ सैंतीस करोड़ का बीटा था, तो सत्तर करोड़ का बीटा पिछले साल सेम क्वार्टर में, मतलब दिसंबर 2022 की बात की जाए तो उस क्वार्टर के रिजल्ट की बात कर रहे हैं। अब प्रॉफिटेबिलिटी की बात पे भी आ जाते हैं। ये तो अबीटा हो गया, तो अबीटा कितना है 203, तो यहाँ टैक्स था नहीं इसलिए 203 का 203 रह गया। पिछले क्वार्टर में 102 करोड़ का प्रॉफिट था और पिछले साल 78 करोड़ का, तो ये डबल हो गया प्रॉफिट लगभग लगभग। और विंड ऑर्डर जो मिल रहे हैं वो सबसे मेजर फैक्टर है। छह सौ बावन करोड़ के थे मार्च 2023 में, बढ़ के तीन हजार एक सौ सत्तावन करोड़ के हो चुके हैं, पांच गुना विंड ऑर्डर हो चुके हैं। मेरे लिए सबसे मेजर जो हाईलाइट है वो कर्जा कम करना और विंड ऑर्डर है। तो स्टॉक बहुत भाग सकता है। देखिए बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन है, पर हर एक चीज कह रही है कि 300 से 500 की तरफ अब जा सकता है स्टॉक। तो नजर रखिएगा स्टॉक पे, और कल के बजट पे भी डिपेंडेंसी रहेगी इसकी।